आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार Future Online Classes Sonpur में। आज हम इस वीडियो में Bihar B.Ed Entrance Exam 2024 के लिए हिंदी के प्रैक्टिस सेट टू को लेकर आए हैं, जिसमें महत्वपूर्ण आपके एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न को देखेंगे। और ऑलरेडी हमने जो है आप सभी लोगों को प्रैक्टिस वन करा चुके हैं, रीजनिंग के भी आपके प्रैक्टिस वन हो चुके हैं, आपके टीएलई के भी हो रहे हैं और जीके के भी जो है बहुत जल्द आपको देखने को मिलेंगे। आपसे निवेदन है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मैं आपको बताना चाहूंगा, यह जो आपका Bihar B.Ed Entrance Exam 2024 के लिए हिंदी का प्रैक्टिस सेट टू है, इससे पहले वन हो चुका है और आपके एग्जाम में हिंदी से रिलेटेड आपके केवल पंद्रह प्रश्न पूछे जाते हैं, जिसमें आपके पैसेज होते हैं और आपके जो है ग्रामर पोर्शन होते हैं। तो उसी आधार पर जो है आपके प्रैक्टिस सेट चल रहे हैं, जिसमें आपका एग्जाम ओरिएंटेड प्रश्न है। तो आपसे निवेदन है कि आप चैनल पर नए होंगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जो है जरूर कीजिएगा। चलते हैं प्रश्न के ऊपर और यहाँ पर देखते हैं प्रश्नों को। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको जो है प्रश्न देखने को मिलेगा जी, यहाँ पर सबसे पहले आपको प्रश्न जो है देखने को मिलेगा। पैसेज की बात करेंगे। मैं आपको बताना चाहूंगा, जो ये आप पैसेज देख रहे हैं इतना बड़ा, आपके एग्जाम में इतने बड़े पैसेज नहीं रहते हैं। यह जो है केवल आपको प्रैक्टिस के लिए है, तो इसलिए थोड़ा सा वास्ट जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। लेकिन आपके एग्जाम में छोटा सा पैसेज होता है और उससे रिलेटेड चार या पांच प्रश्न होते हैं, बाकी आपके दस प्रश्न ग्रामर पोर्शन से होते हैं। समझ गए? तो यहाँ पर हम पैसेज को पढ़ते हैं, फिर इसके प्रश्नों को हम करेंगे। और आप सभी लोगों से निवेदन है ध्यानपूर्वक पैसेज को पढ़िएगा। अब देखिएगा, पैसेज बनाने के दो तरीके होते हैं। पहला तरीका यह होता है कि हम प्रश्न को पढ़े और उसके बाद हम पैसेज में जाए। दूसरा तरीका यह होता है कि पहले पैसेज को पढ़े फिर हम जो है प्रश्न को करें। तो यह जो है आपके ऊपर डिपेंड है कैसे करना चाहेंगे। ऐसे मैं आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहले आपको जो है केयरफुली एक बार पैसेज को पढ़ लेना है, उसके बाद क्वेश्चन को पढ़कर आपको उसको उत्तर देना है। समझ गए? कितने ऐसे लोग हैं, कितने ऐसे बच्चे हैं जो कि पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे फिर पैसेज में ढूंढेंगे, तो ये थोड़ा सा लेंदी हो जाता है। समझ गए ना? तो पहले हम पैसेज को देख लेते हैं। इसमें पैसेज बड़ा है, समझने में थोड़ा आपको फेर होगा, तो समझिएगा, समझने का पूरा प्रयास कीजिएगा। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि देखिएगा, सब प्रकार के शासन में, चाहे धर्म शासन हो, चाहे राज्य शासन हो या संप्रदाय शासन हो, मनुष्य जाति के भय और लोभ दिखाते हुए धर्म शासन और मत शासन चलते आ रहे हैं। इसके द्वारा भय लोभ का प्रयत्न उचित सीमा के बाहर भी प्राय हुआ है और होता रहा है। जिस प्रकार शासन वर्ग अपनी रक्षा और स्वार्थ सिद्धि के लिए भी इसके काम लेते आए हैं, उसी प्रकार धर्म प्रवर्तक और आचार्य अपने स्वरूप और वैचित्र्य की रक्षा और अपने प्रभाव की प्रतिष्ठा के लिए भी। समझ गए? शासन की पहुंच प्रवृत्ति और निवृत्ति की बाहरी व्यवस्था तक ही होती है उसके मूल या मर्म तक उसकी गति नहीं होती है। भीतरी या सच्चा प्रवृत्ति निवृत्त को जागृत रखने वाली शक्ति कविता है, जो धर्म क्षेत्र में भक्ति भावना को जागृत रखती है और भक्ति धर्म की रचनात्मक अनुभूति है। अपने मंगल और लोक मंगल का संगम उसी के भीतर दिखाई पड़ता है। इस मंगल के लिए प्रकृति के क्षेत्र के बीच मनुष्य को अपने लक्ष्य के प्रसार का अभ्यास करना चाहिए। जिस प्रकार ज्ञान नर सत्ता के प्रसार के लिए है, उसी प्रकार हृदय भी रागातिक रागात्मिका वृत्ति के प्रसार के बिना विश्व के साथ जीवन का सामंजस्य स्थापित या घटित नहीं हो सकता। जब मनुष्य के सुख और आनंद का मेल शेष प्रकृति के सुख सौंदर्य के साथ हो जाए, तब उसकी रक्षा का भाव जो है तुगल गुल गुल्म वृत्त लता पशु पक्षी कीट पतंग सबकी रक्षा के भाव के साथ समाहित हो जाए, तब उसके अवतार का उद्देश्य पूर्ण हो जाए और वह जगत का सच्चा प्रतिनिधि हो जाए। काव्य योग की साधना इस भूमि पर पहुंचने के लिए है, समझ गए ना, इस भूमि तक पहुंचने के लिए है। मैं आपको बताना चाहूंगा कि आपको ये सुनने में थोड़ा लेंदी लगा होगा, लेकिन ये थोड़ा बड़ा पैसेज है। आपके एग्जाम में जो है ज्यादा से ज्यादा जो है पांच से छह लाइन का पैसेज आपका होता है, समझ गए। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा पहला प्रश्न को। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये आपका पहला प्रश्न है कि शासन और कविता की पहुंच में अंतर यह है कि एक व्यक्ति, समझ गए, शासन और कविता के बीच में जो है मतलब अंतर यह है कि एक व्यक्ति। अब आपने यहाँ पर देखा था कि शासन की पहुंच और प्रवृत्ति में बाहरी, देखिएगा यहां पर देखिएगा कि शासन की पहुंच प्रवृत्ति और निवृत्ति की बाहरी व्यवस्था तक ही होती है, उसके मूल का मर्म उसकी गति नहीं होती है, समझ गए, ये यहाँ पर बोला गया है। इसी के अनुसार पर आपको यहाँ पर देखना है। तो पहला देखिएगा कि शासन और कविता की पहुंच में अंतर यह है कि एक व्यक्ति को प्रकृति की ओर ले जाए और दूसरा निवृत्ति की ओर नहीं, एक व्यक्ति को प्रकृति की तरफ ले जाए और दूसरा निवृत्ति की ओर, तो ये सही नहीं है। ये क्या है आपका सही नहीं है, तो ये नहीं होगा। दूसरा कि सामाजिक जीवन को प्रभावित करता है और दूसरा धार्मिक जीवन को, तो ये भी जो है आपका सही नहीं है, समझ गए। ये क्या है, ये वन मिनट, ये भी जो है आपका सही नहीं है। अगला देखिएगा कि बाहरी व्यक्ति को प्रभावित करता है और दूसरा आंतरिक व्यक्ति को, ये भी गलत है, ऐसा तो कुछ है नहीं यहां पर लिखा हुआ, समझ गए ना। तो यहां ध्यान दीजिएगा कि भौतिक जीवन को प्रभावित करता है और दूसरा उसके मर्म को आघात पहुंचाता है। वही बात यहां लिखा था कि शासन की पहुंच प्रवृत्ति और निवृत्ति की बाहरी व्यवस्था तक भी होती है, उसके मूल का या मर्म तक उसकी गति नहीं होती है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। समझ गए, इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। तो आपसे निवेदन है कि आप लोग जो है इस प्रश्न का उत्तर सही तरीके से कीजिए और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जो है कीजिएगा। बाकी बहुत सारे बच्चों का कॉल मैसेज आते रहते हैं, जी हाँ। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, ये प्रश्न हो गए। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं।
यहाँ दूसरा प्रश्न देखिएगा, सत्रह नंबर यह बोला गया है। दूसरा प्रश्न यहाँ पर आपका बोला गया है कि शासन मनुष्य को इसलिए संचालित कर पाता है क्योंकि, अब जो शासन व्यवस्था होते हैं वो मनुष्य को जो है इसलिए संचालित कर पाते हैं, इसका कारण क्या है? तो यहाँ पर पहले ऑप्शन को देखिएगा, मनुष्य जो है स्वभावतः कायर एवं जो है लालची होता है। मनुष्य अपना इलहोल इल्लोक और परलोक दोनों बनाना चाहता है, नहीं। लोभ और भय मनुष्य की वो कमजोरियां है जो सभी में सामान्य रूप से पाई जाती है। मनुष्य इलहोल में रहते हुए अपना परलोक भी बनाना चाहता है, तो ये जो है यहाँ पर गलत हो जाएगा। इस प्रश्न का उत्तर देखना चाहेंगे तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि शासन मनुष्य को इसलिए संचालित कर पाता है क्योंकि लोभ और भय जो है मनुष्य की वो कमजोरियां है जो सभी में समान रूप से पाई जाती है। आप देखते होंगे कि जब भी शासन व्यवस्था की हम बात करते हैं या राजनीतिक मुद्दों के ऊपर बात करेंगे तो वहां पर जो है व्यक्तियों में लोभ और जो है भय यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्लियर है जी। चलिए अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा, अठारह नंबर प्रश्न है और यह प्रश्न आपका क्या बोल रहा है समझने का प्रयास कीजिएगा कि रेखांकित पंक्ति से लेखक का आशय क्या है। मतलब जो अभी आपने गद्यांश देखा उस गद्यांश के अनुसार जो है उसका आशय क्या है, आखिर जो गद्यांश है वो क्या कहना चाहता है, किसके शासन व्यवस्था के ऊपर बात करना चाह रहा है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। तो यहाँ देखिएगा, धर्म का वह स्वरूप जो व्यक्ति को चिरकाल तक आनंद में डुबोए रहता है। दूसरा, वह अनुभूति है जिसमें धर्म जैसा शुल्क मतलब कि सुख विषय भी आनंददायी बन जाता है। धर्म का वह स्वरूप जिसके आचरण में व्यक्ति सदैव जो है मतलब आनंद का अनुभव अनुभव करता है और ऐसे विचारधारा है जो व्यक्ति को सदैव आनंदमय रखती है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा बताइए आप सभी लोग, बताइए क्या होगा। देखिए तो अठारह नंबर प्रश्न है और इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। जी हाँ, देखिए तो रेखांकित पंक्ति के अनुसार जो है आशय यह है कि वह अनुभूति है जिसके जिसमें धर्म जैसा शुष्क विषय भी आनंदमयी हो जाता है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहां पर बी हो जाएगा। समझ गए गद्यांश के अनुसार। अगले प्रश्न की बात करते हैं। यहाँ पर उन्नीस नंबर प्रश्न देखिएगा, मनुष्य संसार के साथ तभी सामंजस्य स्थापित कर पाता है जब, अब बताइएगा मनुष्य जो है मतलब कि आपके संसार के साथ सामंजस्य जो है स्थापित कर पाता है, कब कर पाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा, वो अपने भाव क्षेत्र में संपूर्ण विश्वों को समाहित कर ले, वो संपूर्ण जगत के साथ प्रेम भावना की स्मृति में आ जाए, मनुष्य अपने जीवन को सामंजस्य प्रकृति और पशु पक्षी जगत के साथ भी कर ले, सृष्टि स्वयं को उसके सुख दुख और दुख के दुख अनुभव कर सके। नहीं तो मनुष्य संसार के साथ सभी सामंजस्य स्थापित कर सकता है। जैसे यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर हमने अभी जस्ट आपको बताया था कि जब वो देखिएगा क्या लिखा है, जब उसकी रक्षा का भाव, ये लिखा है ना, जब मनुष्य के सामंजस्य घटित नहीं हो सकता है, जब मनुष्य के सुख और आनंद का मेल शेष प्रकृति के सुख सौंदर्य के साथ हो जाए, समझ गए ना, उसकी रक्षा का भाव तुल गुल्म वृक्ष लता पशु पक्षी कीट पक्षी ये सभी के साथ प्रेम भावना का होना सही है। तो इस प्रश्न का जो उत्तर होगा यहाँ पर वन मिनट, यहाँ पर जो बोला गया है मनुष्य संसार के साथ तभी सामंजस्य स्थापित कर पाता है जब वह क्या कर सकता है, वह संपूर्ण जगत के साथ जो है प्रेम भाव की इस स्थिति में आ जाए, यानी पेड़ पौधा पशु पक्षी जानवर सभी के साथ वो क्या करे, प्रेम भावना के साथ जो है वो दिखाई दे, तभी वो कर सकता है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्लियर है? जी हाँ। चलिए अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। तो अगला प्रश्न ये बीस नंबर देखिएगा, मनुष्य का काव्य योग्य साधना तब पूरी होती है जब वह, मनुष्य की जो काव्य योग्य साधना होती है वो कब पूरी होती है, जब वह, तो यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा चार दिया है, जगत का सच्चा प्रतिनिधि हो जाए, भावनात्मक दृष्टि से प्रकृति के साथ अन, अनभेद की स्थिति आ जाए, और जड़ चेतन संसार के सुख में अपना सुख मानने लगे, प्राकृतिक उपादानों की रक्षा का दायित्व अपने ऊपर समझने लगे, तो क्या होगा बताइए। तो मनुष्य का काव्य योग जो है साधना तब पूरी होती है जब वो क्या करे कि प्राकृतिक उपादानों की रक्षा का दायित्व जो है अपने ऊपर समझने लगे, यानी पेड़ पौधे पशु पक्षी आदि का जो है उसकी देख रेख और उसकी रक्षा का दायित्व जो है अपने जो है ऊपर समझने लगे, तब जाकर जो है उसका काव्य योग जो है साधना पूरी होगी। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। समझ गए? तो यह जो है आपका चार प्रश्न जो है पैसेज से पूछे जाते हैं। साथ ही साथ आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूंगा कि अगर आप जो है बिहार बीएड, अगर आप जो है bihar bed entrance exam 2024 की बेहतर तैयारी करने के लिए बेस्ट STUDY GUIDE खोज रहे हैं तो आप जो है चक्षु पब्लिकेशन का ये STUDY GUIDE ले सकते हैं, जो कि आपको मार्केट में अवेलेबल है। इसमें खासियत क्या है कि आपके जितने भी एग्जाम ओरिएंटेड जो आपका मटेरियल है वो इसमें आपको दिया गया है। साथ ही साथ जो आपका सिलेबस है, अगर हम यहाँ पर सिलेबस की बात कर लेंगे तो आपका जनरल हिंदी, सामान्य हिंदी, फिर आपका रीजनिंग, फिर आपका जो है जनरल अवेयरनेस और आपका टीचिंग लर्निंग मटेरियल यानी टीएलई जो होता है आपका टीएलएम या टीएलई, तो वो सभी चीजें जो है यहाँ पर आपको चैप्टर वाइज जो है पूरे आपको थ्योरी के साथ आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मिलेंगे। साथ ही साथ आपको जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो आप इस गाइड को ले सकते हैं अपनी बेहतर तैयारी करने के लिए। साथ ही साथ अगर आप जो है अपने तैयारी को और मजबूती प्रदान करना चाहते हैं तो चक्षु पब्लिकेशन का गाइड के साथ साथ आप प्रैक्टिस सेट भी ले सकते हैं, जिसमें आपको 20 से ज्यादा प्रैक्टिस सेट मिलेंगे, जिसमें आपको 2100 महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न रहेंगे एग्जाम ओरिएंटेड। तो Bihar B.Ed entrance exam 2024 की तैयारी के लिए बेस्ट STUDY GUIDE और बुक जो है आप चक्षु पब्लिकेशन ले सकते हैं। ओके, चलिए अगले प्रश्न की हम बात करते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका है कि इक्कीस नंबर प्रश्न देखिएगा, और ये इक्कीस नंबर प्रश्न आपका बोला है कि हिंदी में कारक के विभक्ति सहित कितने भेद माने जाते हैं। अब आप सभी लोगों को पता होगा कि कारक कितने प्रकार के होते हैं, यह आपको बताना है। तो हम सभी लोग जानते हैं, यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा आठ है, चौदह है, दस है, यहाँ पर सात है। तो कारक कितने प्रकार के होते हैं? तो कारक आपके जो है आठ प्रकार के होते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए हो जाएगा। कर्ता नहीं कर्म को करण से अपदान के लिए अपदान से संबंध का के की अधिकरण संबंध है प्रभु, ये आपका जो है क्या है, कारक के जो है आठ प्रकार होते हैं। समझ गए। अगला यहाँ पर आप देखिए इक्कीस बाईस नंबर प्रश्न देखिएगा कि धनुषटाकर, देखिएगा धनुषटांकर का संधि विच्छेद होगा, बताइएगा क्या होगा। यहाँ पर लिखा हुआ है धनुषटांकर, धनुषटांकर का संधि विच्छेद क्या होगा। यहाँ पर देखिएगा धनुष प्लस टांकर, धनुष प्लस टांकर और धनु प्लस टंकार, और यहाँ पर है धनुष टंकार, समझ गए ना। तो यहाँ ध्यान दीजिएगा धनुष प्लस टंकार, तो यहाँ पर ये तो होगा नहीं, पूरा स हो गया है तो ये तो होगा नहीं। दूसरा धनुष, ये वाला स है, डंटी स, तो ये तो होगा नहीं, ये भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर ये तलाबी स है और यहाँ तो तलाबी स है नहीं, तो ये भी गलत हो जाएगा। बचा हमारा ये इस धनुष, देखिए धनुष टांकर का जो आपका संधि विच्छेद होता है, याद रखिएगा ये आपका होता है धनु, धनु यह जो बुंदा दिया गया है यह ह होता है, और यहाँ पर फिर होता है टांकर, समझ गए ना। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा। ये जो आपका धनुष टांकर का संधि विच्छेद होगा जो होगा ये होगा धनु प्लस टांकर, समझ गए। अगला यहाँ पर आपका तेईस नंबर प्रश्न है कि नेत्रहीन किस समास का उदाहरण है। अब बताइएगा नेत्रहीन कहने का मतलब क्या है, समझ गए ना, यानी कि नेत्र से हीन। क्या बोला देखिएगा, यहाँ पर बोला गया है नेत्र और यहाँ पर हीन, तो कहने का मतलब कि नेत्र से हीन, इसका तोड़िएगा तो नेत्र से आपका हीन होता है। यहाँ पर की कहने का मतलब है कि यहाँ पर जो पहला दूसरा पद है वो प्रधान है, तो ये क्या हो जाता है, ये आपका तत्पुरुष समास के अंतर्गत आता है। ये देखिएगा ये आपका द्विबिंदु है जहां गिनती हो, बहुव्रीहि है जहां पर कोई भी जो है समास पद प्रधान नहीं होता है। लेकिन नेत्रहीन यानी कि ऐसा व्यक्ति जिसका नेत्र है हीन, समझ गए ना, तो उसको बोलते हैं तत्पुरुष समास, समझ गए, तत्पुरुष समास यानी उत्तर ए, उत्तर पद जो होता है क्या होता है, प्रधान होता है, वही होता है, समझ गए, नेत्रहीन तत्पुरुष समास होगा। क्लियर है जी हाँ। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर आपका है कि सकाम का विलोम क्या होगा। ये सकाम का विलोम जो होगा क्या होगा, सुकर्म, यहाँ पर है निष्काम, समादूत मतलब समाद्वित, और इनमें से कोई नहीं। तो देखिएगा जो आपका सकाम है इसका आपका विलोम शब्द होता है निष्काम, क्या होता है, निष्काम होता है। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा। अगला यहाँ पर आपका पच्चीस नंबर प्रश्न है, मुट्ठी गर्म करना मुहावरे का सही संधि विच्छेद, मतलब मुहावरे का अर्थ क्या होगा, मुट्ठी गर्म करना मुहावरे का अर्थ क्या होगा। पहला ऑप्शन देखिएगा वेतन देना, रिश्वत देना, लालच देना और कर्ज देना। बताइए क्या होगा, लालच देना और कर्ज देना। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जो ये आपका मुट्ठी गर्म करने का मतलब होता है रिश्वत देना। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका ऑप्शन नंबर यहाँ पर बी हो जाएगा, समझ गए ना। मुट्ठी गर्म करने का मतलब क्या होता है, रिश्वत देना। अगला यहाँ पर आपका प्रश्न है कि ट वर्ग का उच्चारण स्थान क्या है। आप सभी लोग जानते होंगे क वर्ग, यहाँ पर आपका च वर्ग, समझ गए ना, च वर्ग, फिर ट वर्ग, त वर्ग, प वर्ग, य वर्ग, ऐसे होता है। आपको बताना क से कंठ होता है, च ट, ट कहां से बोला जाता है बताइएगा। यहाँ पर ऑप्शन देखिएगा कठोर तालु, और यहाँ पर है ओट्स, दंत, और यहाँ पर मूर्धा। बताइए क्या होगा। तो कठोर कंठ से तो क वर्ग बोला जाता है, दंत से जो है त थ दंत हो गया, फिर यहाँ पर ओट्स के प फ ब बोला जाता है, और यहाँ पर आपका मूर्धा हो जाएगा। मूर्धा से क्या होता है, ट वर्ग का उच्चारण किया जाता है। तो इस प्रश्न का उत्तर आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी हो जाएगा। समझ गए। अगले प्रश्न की हम बात करते हैं तो अगला प्रश्न यहाँ पर देखिएगा 27 नंबर, हिंदी में कितने लिंग का